हम जब भारत जोड़ने की बात करते हैं तो सीमाओं पर भी कुछ खत्रे मंड़ा रहे हैं हमारी चीन से जो सीमाओं विशेश तोर पर अब जो अरुनाचल प्रदेश में हो रहा है सरकार खुद भी आँख मून्द कर बैठी है और सरकार चाहती है कि मीडिया और विपक्ष भी आँख मून्द कर बैठ जाएं कल तमाम विपक्षी दलों ने संसद में वॉक आउट किया क्योंकि विपक्षी दल आँख मून्दना नहीं चाहते है वो आँख खुली रखना चाहते हैं, वो चाहते हैं, मीडिया भी अपनी आँख खुली रखे, क्योंकि अगर हम सब ने आँख मूंद ली, तो माफ कीजिएगा बॉर्डर पे बचने लाइक कुछ होगा नहीं, कुछ रहेगा नहीं। तो वो clean shit दे देते हैं चीन को, 20 जून 2020 को जो उन्होंने clean shit दी, आज तक हिंदोस्तान उस clean shit का खामियाजा भुगत रहा है, हर बॉर्डर पे चीन के साथ हम उसका खामियाजा भुगत रहे हैं, क्योंकि चीन को समझ में आ गया है, कि हिंदोस्तान का प्रधान मंतरी अपनी 26 स उंचा और किसी चीज़ को नहीं मानता है। भारत की सीमाओं की सुरक्षा को भी वो अपनी छवी से नीचे मानते हैं, उपर नहीं मानते हैं। संसद में आप चर्चा क्यों नहीं करना चाते हैं चीन के मुद्दे पर, ये कॉंग्रेस भी जानना चाती है, समुचा विपक्षिया जानना चाता है। इसी मुद्दे पर राजिस्थान का एक इतिहास जुड़ा हुआ है। 1962 के जंग में, जो हिंदुस्तान और चीन का जंग हो रहा था। एक 36 वर्षिये नौजवान सांसत थे अटल बिहारी वाजबई, जिनोंने बीच जंग के संसत का विशेश सत्र बुलाने की मांग की, चाहते तो नहरुजी भी कह सकते थे कि आप तो चीन के एजेंट हैं, हम नहीं आपकी बात सुनेंगे, नहरुजी ने वो मांग स्वीकार की, राजिस्तान कैसे जुड़ा हुआ है इस एतिहासिक मुद्दे पर मैं वो बताता हूँ आपको, पाली से एक सांसत हुआ करते थे, हमारे सहयोगी है अभिशेक सिंग्वी जी उनके पिता जी, निर्दली ये सांसत थे, उन्होंने नहरुजी को सला दी, अटल जी को भी स सत्र होगा, ये confidential होना चीए, ये secret होना चीए, इसकी जो चर्चा होगी इसको छपना नहीं चाहिए अख़बारों में, मीडिया में बिल्कुल नहीं आना चीए, नहरुजी ने उसको इनकार कर दिया, कि ये राष्ट्रिय महत्व का मुद्दा है, लोगों का हक है जानना, कि सांसद इस पे क्या बोलते हैं, क्या राय रखते हैं, सरकार की क्या राय है, नहरुजी ने जिद की, कि संसद में चर्चा होगी और वो चर्चा कोई confidential चर्चा नहीं होगी, सबको मालूम होना चीए क्या हुआ, 165 सांसदों ने उस चर्चा में हिस्सा लिया, अपनी अपने रखे, कॉंग्रेस के सांसद महवीर त्यागी हुआ करते थे, खुलकर उन्होंने सरकार से सवाल पूछे, अपनी ही सरकार से सवाल पूछे, और उन्हें किसी ने रोका नहीं है, यह कॉंग्रेस की परंपरा न तब थी न आज है, मोदी जी को इतिहास के उस पन्ने से सीखना चाहिए, कि जब राश्ट्रिय महत्व के मुद्दे होते हैं, जब सीमाओं की सुरक्षा का सवाल होता है, तो देश जानना चाहता है कि हमारी सीमाओं पर क्या हो रहा है, मजबूत से ना है हमारी, वीर से ना है हमारी, शौरवान से ना है हमारी, इसमें किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर राजनेतिक इच्छा शक्ति नहीं हो, कमजोर हो, तो सैनिक ख़देड़ना चाह रहा है चीन के सिपाईयों को, लेकिन clean shit दे रहा है प्रध ये एक नागरिक की चिंता है और जिस राज्य से हम आते हैं, जिस राज्य में हम बैठे हैं, यहां से कई जवान सेना में जाते हैं, सीमाओं को सुरक्षित रखने के लिए विशम परिस्थितियों में काम करते हैं, संगर्ष करते हैं, तो ये करजा हम सब के सर पर है, यहां के दबाव में हो 18-18 बार प्रदान मंतरी चीन की राश्पती से मिलते हैं क्यों मिलते हैं जब वो गुजरात के मुख्य मंतरी थे तो आपको ये जानकर हैरानी होगी और दुख भी होगा कि नरेंदर मोदी जी जब गुजरात के मुख्य मंतरी थे तो गुजरात के स्कूलों में मेंडरिन भाषा पढ़ाना चाहते थे, कंपलसरी करना चाहते थे, कॉंग्रेस ने तब भी विरोध किया था, गुजरात के स्कूलों में आप मेंडरिन लाना चाहते हो, आपका क्या रिष्टा है चीन के साथ, 43,000 करोड के करारना में चीन की कंपनियों के साथ, धोलेरा जो गुजरात में एक बना रहे हैं ये, 43,000 करोड के करारना में चीन की कंपनियों के साथ किये गए, अपने जो MSME सेक्टर है, उसको जमीन नहीं दे रहे हैं, चीन की कंपनियों को धोलेरा में जमीन दी जा रही है, क क्या कारण है क्या दबाव है चीन का आपके उपपर चीन के पास क्या है ऐसा कि आप चीन के आगे न मुझ खोल पाते हो ना आँख उठा पाते हो तो यह सारे सवाल और आपको एक हैरान कर देने वाला तथ्य बताता हूँ कुछ कंपनिया है यूसी वेब साइट मोबाइल चीन की कंपनी है भारत सरकार मोदी सरकार कहती है कि ये कंपनी देश की संप्रभुकत्ता के लिए खत्रा है उसी कंपनी को लोगसभाचुनाव में भाजपा इस्तेमाल करती है क्या कारण है ऐसी और कंपनिया है एक और कंपनी का नाम सुनिए डॉंग फैंग नाम की एक कंपनी है विश्व बैंक ने उसको ब्लैकलिस्ट किया अमेरिका ने उसको ब्लैकलिस्ट किया योरोप ने उसको ब्लैकलिस्ट किया लेकिन मोदी सरकार ने डॉंग फैंग कंपनी को बॉर्डर स्टेट जमू कश्मीर में स्मार्ट मीटर बनाने का लगाने का ठेका दे दिया और स्मार्ट मीटर का ठेका जब आप किसी कंपनी को देते हो तो आप उपभोकताओं का तमाम डेटा उस कंपनी को सुपूर्ट कर देते हो जमू कश्मीर के नागरिकों का डेटा ब्लैक यह सवाल जब हम पूछते हैं तो देश की चिंता है इसलिए पूछते हैं और सरकार और देश में अंतर होता है मुझे देश से महबबत है इसलिए मैं अपनी सरकार से सवाल पूछता हूँ यह बात मोदी जी को समझ लेनी चाहिए ऐसी कई कमपनिया है PM Care Fund में चीन की कमपनियों ने पैसे दिये बताएं वो हिसाब बताएं कौन सी वो कमपनिया थी उसमें ऐसी ऐसी कमपनिया थी जिनको पूरा विश्व अपने अपने देशों में आने से रोकना चाहता है हमारे प्रधान मंत्री ने PM Care Fund जिसके बारे में जानकारी न कभी आपको मिल सकती है न हमें तभी मिलेगी जब हमारी सरकार आएगी उससे पहले नहीं मिलेगी वो तमाम कमपनियों से पैसे लिए चीन की कमपनियों से चीन की कमपनियों से आप लोगसभा चुनाव में उनको बुला कर हस्तक शेप कराते हो अपने देश के चुनावों में चीन की कंपनियों से आप पैसे लेते हो चीन की कंपनियों से आप PM Care Fund में पैसे लेते हो उनको आप धॉलेरा में जमीन दे देते हो आपकी नियत क्या है आप पर दबाव क्या है यह हम बार-बार पूछेंगे जब तक जवाब नहीं मिल जाता हम पूछेंगे